तो दोस्तों आज में बात करने जा रहा हूं Galaxy A30s और Galaxy M30s के बारे में एक ही brand के दो device एक आता है online जिसके visualization offline आने वाले महेंगे device से ज़्यादा दमदार हैं तो यह दोनों ही devices के बारे में बात करते हैं कि वाकी Galaxy M30s में कितना दम है या फिर A30s में कितना दम है दोनों ही devices में क्या difference है और कौन दवाइस आपको पर्चेस करना चाहिए तो चलिए सबसे पहले इस comparison के सुरुवात करते हैं design से तो दोस्तों बात करने कर डिजाइन के तो कुछ यह design आपको देखने को मिलता है दौनों ही devices में दौनों ही devices आज के ट्रेंड को फॉलो करते हुए बैक पर ग्लॉशी फिलिक से साथ आते हैं अब यहां पर आपको मिलता है और यहां पर आपको मिलते हैं कुछ रेंबो यहां पर बैक पर आपको मिलता है फिंगर्पिंट इसके अलावा फ्रेंट पर आपको डिस्प्ले के नौश टाइप में भी डिफ्प्रेंस देखने को मिलेगा मतलब गैलेक्सी M30S में जहां आपको मिलती है यू टाइप नोच यानिकी इनिफिनिटी यू डिस्प्ले वह इसके अलावा बात करें अगर वेट की तो वेट में भी आपको डिफ्रेंस देखने को मिलेगा गैलेक्सी M30S की 7.8 mm तो बैटरी बड़ी होने की वज़ए से अगर डिवाइस की बात करें तो M30S उतना कॉम्पेक्ट नहीं जेतना A30S है बागी का डिजान तो दौनों का ही एकदम अमेजिंग है और प्रेमियम है अब बात करते हैं दौनों ही डिवाइस के डिस्प्ले की तो गैलेक्सी M30S में आपको मलता है 6.4 इंच का तो थोड़ा से डिफ्रेंट देखने को मिलेगा इसके अलावा यह नौश टाइप अब यहाँ पर डिस्प्ले कंपेरिजन करने से पहले में दौनों ही डिवाइस को सेम स्क्रीन मोड पर लगा देता हूं मतलब दौनों में ही आपको दो ऑप्शन मिलते है एक तो नेच्छ तो यहां कलर्स में बहुत बड़ा डिफ्रेंस नहीं है सबसे पहले डिफ्रेंस जो है वह शार्पनेश का क्योंकि यहां पर आपको मिलता है फोल एच्टी प्लस डिस्प्लेग और गैलेक्सी एठर्टी एस में थोड़ी सी यलोनेश बाकी किसी कलर में आपको इतना डिफ् सकते हूँ और यहां है यह ब्लू कलर और यह लास्ट में रेट कलर तो थोड़ा वो जो डिफ्रेंस आपको ने दर आ रहा है वह शार्पनेश के विए से क्योंकि यहां पर आपको फुल एच्टी प्लस डिस्प्ले मिलता है जब्कि एच्टी प्लस और जो में डिफ्रेंस ह वो केवल वाइट कलर में ही आपको देखने को मिलेगा बाइद अब दोनों ही डिवाइस का डिस्प्ले एक दाम अबेजिंग है लेकिन कंपेर करें तो यहां M30S का डिस्प्ले आपको ज्यादा पसंद आएगा अब बात करते हैं दोनों ही डिवाइस के UI फीचर के बारे मे दोनों में ही आपको गेम लॉंचर गेम टूस मिल जाता है डूवल मेसेंजर मिल जाता है अब गैलक्सी में आपको साइट की नाम का भी ऑप्सन मिल जाएगा मतलब यहां कर सकते हो कि पॉवर की से डबल प्रेस करने के बाद आप कोई पर्टकुलर एप्लिकेसन लॉंच कर जहां पर दोनों ही डिवाइस में जरूरी जरूरी सारे शॉटकर्स दिये गहीं जैसे कि दोनों में आपको मिल जाता है और सब्सक्राइब करता है और यह फीचर आपको गैलक्सी M30S में नहीं मिल जाएं या फिर सब्सक्राइब कर सकते हो इसके अलावा सबसे कमाल का फीचर आपको गैलक्सी M30S में तो मिल जागा लेकिन यह फीचर आपको गैलक्सी अब बात करते हैं दोनों ही डिवाइस के के मेरे की तो रेयर पर दोनों वहीं आपको मिलता है ट्रिपल के मरा सेट पर दिया गया है सिंगल के मरा सबसे पहले बात करना अगर यहां बात करना है गर गैलक्सी एठाटी एस के बारे में तो यहां रियर पर प्राइमरी केमरा दिया गया है 25 यहां भी आपको मिलता है 16 मेगा पिक्षल का फ्रेंट केमरा जिसका फ्रेंट के लिए इसके अलावा दोनों के लिए इसके अलावा दोनों से आपको सीन ऊप्टुमेजर दिया गया है इसके अलावा दोनों में ही आपको स्लो मोशन भी मिल जाए गा ket Galaxy M30s में आपको super slow motion भी मिलेगा, fast motion भी मिलेगा, इसके अलावा night mode भी दिया गया है. कुछ extra features की बात करें, तो Galaxy M30s में video के लिए super steady mode भी दिया गया है, और EIS याने की video stabilization भी दिया गया है. वीडियो recording की बात करें, तो Galaxy M30s से आप Ultra HD तक का video record कर सकते हो, वहीं Galaxy A30s में आपको cable full HD video recording का ही option मिलता है. लेकिन 60fps का option ना तो आपको M30s में मिलेगा और ना ही Galaxy A30s में. camera performance को compare करें, तो ज्यादा जानकार ये लिए आप मेरा अलक्स से upload किया गया camera review देख सकते हो. इन शॉट यहां बात करें, तो सबसे पहले बात करते हैं color tone की, तो rear camera के pictures में आपको Galaxy M30s में natural color tone देखने को मिलती हैं, वहीं Galaxy A30s में colors थोड़े से उभर उभर नजर आती हैं. लेकिन जो higher resolution की photos लेते हो, तो Galaxy M30s से आपको मिलेगी 48 megapixel की photos तो उस condition में आपको ज्यादा अच्छी detailing देखने को मिलेगी Galaxy M30s में, इसके अलाबा दो प्यर की टाइम जो photos capture की हैं, वहां Galaxy M30s में ज्यादा बेलेंस exposure level देखने को मिला है as compared to A30s, के अलाबा दॉनों ही devices के pictures मे Galaxy M30s ज्यादा अच्छा लगता है, इसके अलाबा rare camera के portrait mode की बात करना तो दोनों का यह जड़ एक्दम कमाल का है, लेकिन दोनों में ही आपको dynamic range का issue देखने को मिलेगा, front camera की बात करना तो भाई, यहां दोनों ही मुझे एकदम amazing लगे, दोनों different है, जैसे कि आप यहां देखने को मिलता है, लेकिन Galaxy M30s में आपको net mode भी दिया गया है, और net mode का use करके आप कमाल की photography कर सकते हो, net में भी, वीडियो recording की बात करना तो यहां Galaxy M30s से आप Ultra HD तक का video record कर सकते हो, इसके अलाबा, stabilization की बात करना तो आप यहां देख सकते हो, EIS का support आपको मिलता है, Galaxy M30s मे लेकिन Galaxy A30s में EIS का support नहीं है, इसके अलाबा, Galaxy A30s से आपके वर Ultra HD तक का ही video record कर सकते हो, stabilization की बात करना तो यहां पर M30s में आपको super steady mode भी मिल जाएगा, overall video recording में भी Galaxy M30s completely A30s से बहतर है, slow motion video की बात करना तो Galaxy A30s से आप 120 fps पर slow motion video record कर सकते हो, वहीं Galaxy M30s में आपको 240 fps के सा 480 fps पर भी slow motion video record करने का option मिलता है, overall rear camera में completely Galaxy M30s A30s से बहतर है, front camera में दोनों ही लगवग मुझे same लगे, अब बात करते हैं दोनों ही devices के hardware की, तो Galaxy M30s में आपको मिलता है Exynos का 9611 processor और Mali-G 72 MP3 GPU, वहीं Galaxy A30s में आपको मिलता है Exynos का 7904 processor और Mali-G 71 MP2 GPU, प्राइजिंग और versions की बात करने, तो M30s में आपको मिलती हैं दो version, पहला आता है 4GB RAM, 84GB internal memory के साथ, जिसका प्राइज है 14,000 रोपे, और दूसरा variant आता है 6GB RAM, 108GB internal memory के साथ, और इसका प्राइज है 17,000 रोपे, वहीं बात करने, A30s के वारे में तो वहां केवला भी एकी version आता है, 4GB RAM, 84GB internal memory और इसका प्राइज है 17,000 रोपे, अब भाई, difference की बात करें की hardware में कितना difference है, ये N22 benchmark score सापके आँखों के सामने है, completely Galaxy M30s, A30s से बहतर है, बहुत बड़ा difference है hardware में, practical ही बात करें तो common use के लिए दोरों ही devices एकदम amazing है, लेकिन अगर heavy applications की बात करें, तो वो Galaxy M30s पर जल्दी ल इसके लिए PUBG की बात करें तो वहां पर आपको HDR का support मिलता है, इसके अलावा extreme frame rate का भी support मिलता है, वहीं बात करें, galaxy A30s की तो वहां के अवल आपको high graphics और high frame rate का भी support मिलेगा, इसके performance को आपस में अगर compare करें, तो obviously बात है M30s में अगर आपको मिलता है, extreme frame rate का support तो वहां पर 60 fps की वीडियो की तर आपको gameplay होता है, जबकि इतना smooth gameplay A30s पर आपको नहीं मिलेगा, तो hardware में भी M30s completely A30s से बहतर है, बैटरी की बात करो तो galaxy M30s में आपको मिलती है 6000 image की बैटरी, वहीं galaxy A30s में आपको मिलेगी 4000 image की बैटरी, और बैटरी वैकप की बात करा, तो A30s का बै बैटली A30s से ज्यादा अच्छा है, और अगर आप एक budget smartphone चाहती हो, कम पैसों में ज्यादा चीची चाहती हो, तो भाई M30s अपनी आप में एकदम कमाल का phone है, अगर 17000 की भी बात करें तो वहाँ भी आपको M30s का 6GB RAM, 108GB internal memory वाला version मिल जाएगा, A30s में केबल मुझे दो चीची लगे, एक तो design मुझे A30s का M30s से ज्यादा बेहतर लगा, लेकिन ये मेरा opinion है, दूसरी चीज जो under display fingerprint scan है, वो थोड़ा सा futuristic लगता है, और device को थोड़ा सा cool बनाता है, बस ये दो चीज़े ही इसमें A30s में बेहतर लगी, बाकि की सारी चीज़ें M30s में बेहतर है, इवन fingerprint scan की performance की बात करें, वो भी M30s की ज़्यादा बेहतर है, तो आपके सोस्ते दोनी devices के बारे मैं तो भाई M30s के तरफ जाओंगा completely, आपके सोस्ते प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूरू बताएं, मुझे अधी भी आपको पसंद आए होगा, तो प्लीज वीडियो को ला बाई, आपके निशो को